एपिसोड की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है उस जगह का ओनर वहाँ पे आ चुका होता है ढेर सारे बंदे को लेकर और कह रहा होता है कि अब हमने कपड़ों को रैप कर दिया है और तुम अब ना कह रही हो, ऐसा नहीं हो सकता है। डायन कह रही होती है, क्या तुम अभी भी खरीदना और बेचना चाहते हो? जबकि तुम्हारा ये सेल्समैन मुझसे ऐसे बात कर रहा है। लेकिन वहाँ का जो ओनर होता है वो कहने लगता है, देखो बच्ची, बिज़नेस के कुछ अपने नियम होते हैं और लेन देन तो हमारे बीच में चलता रहता है। अगर तुम नहीं लेना चाहती हो तो तभी हमारा हीरो आता है और उसे एक जोरदार झापड़ मारता है और कह रहा होता है, तुम्हें डर नहीं लगता क्या भरमुंजी के? मरना चाहते हो क्या? वो उसका मुँह ज़ोर से दाब लेता है, फिर छोड़ता है और फिर ये जो ओनर होता है वो कह रहा होता है, तुम्हारी इतनी हिम्मत, तुमने मुझे मारा। एक तो तुमने मेरे दस मिलियन डॉलर लिए हैं, ऊपर से तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुमने मुझे मारा। हीरो उसकी तरफ़ आगे बढ़ता और कह रहा होता है हाँ मारा तो कुछ उखाड़ लोगे क्या? दम है क्या इतना तुम में? लेकिन वो तभी अपना फ़ोन उसे दिखाने लगता और कह रहा होता है, मुझे पता है कि तुम लड़ सकते हो, लेकिन तुम कोर्ट को कैसे हराओगे? कोर्ट में मेरे पास कुछ अपने लोग हैं, तुमने मुझसे दस मिलियन डॉलर लिए हैं। अगर तुम मुझे मेरे पैसे वापस नहीं लौटाओगे तो मैं तुरंत फ़ोन लगाऊँगा और फिर तुम अपनी सारी ज़िंदगी जेल में बिताते रह जाओगे। लेकिन तुम मुझे काफ़ी गरीब लग रहे हो, इसलिए मैं तुम पर और बोझ नहीं डालना चाहता हूँ। एक काम करो, तुम मेरे साथ चैन फैमिली में चलो और वहाँ फिर तुम्हें मुझे पैसा देने की कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। क्यों, क्या कहते हो? लेकिन फिर वो अपने स्टाइल में आता है, दोनों पैंट में नहीं, अपने दोनों हाथ पैंट में डालता है और पता नहीं कैसे मारता है, ये सब लोग फेंका जाते हैं। कहीं अपना सिगरेट हथियार से तो नहीं मारती है। उसके बाद जो आखिरी बंदा रहता है उसे तो उठा कर एक ही हाथ से फेंक देता है और कह रहा था, बस इतना ही दम में, दम था तुम में, और चले हो तुम गैंगस्टर बनने के लिए। इधर दिखाया जाता है कि उसकी हालत खराब हो जाती है और कह रही होती, बस अब तुम्हारा खेल यहीं पे खत्म हो चुका है, तुमने अपनी पूरी जान लगा दी थी मुझे मारने के लिए, देखो अब मैं पुलिस को फ़ोन करता हूँ और फिर तुम्हें कैसे कैसे तुम्हें फांसी की सज़ा होगी। लेकिन हमारा हीरो उससे कहता है कि इस दुनिया में ऐसा कोई भी नहीं है जो मुझे जज कर पाए और सज़ा देनी तो दूर की बात है। लेकिन ये गुस्से में होता और कह रहा होता है कि तुम तुम बहुत घमंडी हो और तुम्हें अपने ऊपर कुछ ज़्यादा ही भरोसा है, तुम तो जेल जाओगे ही, और ये लड़की जो तुम्हारे साथ है इसे भी मैं नहीं छोड़ने वाला हूँ। हीरो कह रहा होता है, तुम काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंट लग रहे हो, चलो देखते हैं कि तुम क्या कर सकते हो। तभी हमें दिखाया जाता है कि वहाँ पर लेडी ऑफिसर भी अपने पूरे फोर्स के साथ आ चुकी होती है और जिसे देखने के बाद ये बंदा खुश हो जाता है और कह रहा होता है, फाइनली अब ये लोग आ चुके हैं। लेडी कह रही होती है कि बताओ पुलिस को फ़ोन किसने किया था? वो ओनर कहने लगता है कि हाँ मैंने फ़ोन किया था, मैं तुम्हारे पुलिस चीफ को जानता हूँ, इन दोनों ने मुझे मारने की कोशिश की है और यहाँ तक कि मेरे दस मिलियन डॉलर भी मुझसे छीन लिए हैं, जल्दी करो और इन लोगों को अरेस्ट करो। लेकिन लेडी ऑफिसर कहने लगती है कि वो सबसे पहले सिक्योरिटी कैमरास को चेक करेगी और पूरे फुटेज देखने के बाद वो डिसाइड करेगी कि कौन दोषी है और कौन दोषी नहीं है। उसके बाद वो सभी लोगों को भेज देती है जांच के लिए। और इधर ये कह रहा होता है लेकिन मैंने फ़ोन कॉल किया था, और वो मनी मन में सोच रहा होता है कि मैंने इसे हिंट दिया था कि मैं इनके चीफ का फ्रेंड हूँ, लेकिन ये बेवकूफ़ औरत ये ये गधी है एक नंबर की, समझ नहीं रही है। उसके बाद हम देखते हैं कि ये बंदा फिर से फ़ोन लगाने लगता है और इस बार ये अपने फ्रेंड जो लियो होता है पुलिस के चीफ को, उसको फ़ोन लगाता है और कह रहा होता है कि मैं थोड़ी सी मुसीबत में पड़ गया हूँ, क्या तुम मेरी मदद कर सकते हो। उसके बाद वो ऑफिसर को ला के फ़ोन देता है और कह रहा था लो पकड़ो।
चीफ से अपने बात करो और चीफ बताएँगे तुम्हें कि तुम्हें कैसे इन्वेस्टिगेशन करनी है। और फिर हमारे हीरो की तरफ़ ऐसे मुड़ के देख रहा होता है और कह रहा था अगर तुम मेरे सामने आकर अपने घुटने टेक दो और माथा माथा पटक कर मुझसे माफ़ी मांगो तो हो सकता है कि मैं तुम्हें जेल में भी थोड़ा सा आराम दे सकती हूँ मतलब दे सकता हूँ। छोटी छोटी गलतियों पे कमेंट ना किया करें, क्योंकि ये छोटी छोटी गलतियाँ बड़े बड़े यूट्यूबर से हो जाती है, इसलिए इसे इग्नोर करें। और तुम्हारा भाई तो खुद अभी छोटा यूट्यूबर है, बताओ पच्चीस हज़ार भी अभी तक नहीं हुआ है। उसके बाद ये ऑफिसर फ़ोन लेती है और फ़ोन को सीधा स्पीकर पे डालते हुए कह रही होती है हाँ बोल ना लियो, कुछ काम था क्या? अगर कुछ काम नहीं है तो फ़ोन काटो और मुझे मेरी इन्वेस्टिगेशन करने दो। उधर से वो जो लियो होते वो कह रहे होते, अरे ये आवाज़ तो चीफ की लग रही है। अरे चीफ, मेरी इतनी हिम्मत कहाँ कि मैं आपको ऑर्डर दे सकूँ, मैं तो उल्टा आपसे ही सीखना चाहता हूँ, आप महान है चीफ। चीफ कहने लगती है, नहीं नहीं, आज तो मैं तुम्हें कुछ भी नहीं सिखाने वाली हूँ, लेकिन क्या तुम इस शॉप के ओनर को जानते हो पर्सनली या फिर ऐसे भी जानते हो? वो कहने लगते हैं, अरे नहीं नहीं, मैं ऐसे डॉगी वॉगी बिल्ली उल्ली को नहीं जानता, आजकल तो ऐसे भी लोग रहते हैं जो कुछ भी कह देते हैं। और इधर ये कह रहे होते हैं कि आखिर ये सब क्या हो रहा है, ये सब तो उल्टा हो गया। उसके बाद फ़ोन लेती है और उसके ओनर की तरफ फेंक देती है और कह रही होती है, फ़ोन पे जो चीफ रहते हैं उनसे कह रही होती है कि आज के बाद ऐसे डिस्टर्ब करने के लिए मुझसे कभी कॉल मत करवाना, समझे। इधर इसका पूरा शरीर कांप रहा होता है और कह रहा होता है, क्या तुम चीफ हो? और चीफ कहने लगती, हाँ मैं ही चीफ हूँ। सबसे अच्छा यही रहेगा कि तुमने जो जुर्म किया है तुम उसे कबूल कर लो, लेकिन पता नहीं ये ड्राइंग वाला हाथ कुछ अलग जगह पे क्यों लग रहा है। खैर छोड़ो, जाने तो छोटी छोटी डिटेल्स पे नज़र रखा करो क्योंकि ये कॉमिक है। ये ओनर अब पूरी तरीके से डर चुका होता और फंस भी चुका होता है। ये कह रहा होता है कि प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो, मैंने पुलिस में झूठी कंप्लेंट की थी, असल में इन सभी का गुनहगार तो मैं ही हूँ। उसके बाद हमारा हीरो उसके पास आ रहा होता है और कह रहा होता है, तुमने मेरे साथ ऐसा किया है तो तुम बाकी सबके साथ भी तो बिल्कुल ऐसा ही करते होगे, मैं तुम्हें अब नहीं छोड़ने वाला हूँ, इसकी कीमत तो तुम्हें चुकानी ही पड़ेगी। ये डरा हुआ तो रहता है लेकिन कह रहा होता है, नहीं ये सब झूठ है, तुम्हारे पास कोई भी प्रूफ नहीं है, और वैसे भी तुमने मुझसे जो पैसे लिए थे तुमने अभी तक मुझे वो नहीं लौटाए हैं। तभी उसका फ़ोन अचानक से बजने लगता है और उसमें सीसी की रिकॉर्डिंग आ रही होती है कि बिल्कुल बिल्कुल उल्टा हो गया था, मतलब रिकॉर्डिंग का, समझ रहे हो ना। और फिर हमारा हीरो कह रहा होता है, तुम्हारे हाथ काफ़ी ज़्यादा कांप रहे हैं, जब तुम जेल जाओ तो ये याद रखना कि मुझे मेरे पैसे देते जाओ, क्योंकि मुझे पता है तुम फ्यूचर में एक अच्छे इंसान बन के ज़रूर लौटोगे, और हाँ उन बाकी गैंगस्टर्स की तरह बिल्कुल भी मत बनना। अब पुलिस ऑफिसर भी अपनी हथकड़ी निकाल लेती है और कह रही होती है, तो हमारे पास सारे एविडेंस है सर कि आप सस्पेक्ट है किडनैपिंग के और 10 मिलियन आपने लिए भी हैं और आप चुका भी नहीं रहे हैं, तो आपको हमारे साथ चलना पड़ेगा। अभी तक की सबसे बढ़िया फीमेल कैरेक्टर बनाया है, मतलब जो इस कॉमिक का सबसे बढ़िया फीमेल कैरेक्टर इसी को बनाया है, जरा देखो तो। उसके बाद जब पुलिस उस बंदे को ले जा रही होती है तब ये हमारे हीरो से कहती है, तुम तुम जरा साइड में तो आना, मुझे तुमसे कुछ इंपॉर्टेंट बातें करनी है। उसके बाद वो दोनों वहाँ से जाने लगते हैं, लेकिन जो डैन होती है वो इस ऑफिसर को शक की नज़रों से देख रही होती है, क्योंकि वो लोग दूसरे कमरे में जा रहे होते हैं। और अगले पल के सीन में हमें दिखाया जाता है, ये हमारे हीरो का हाथ पकड़ लेती है और कह रही होती है ओ मैजेस्टी, आपको तो मुझे रिवॉर्ड देना चाहिए, क्योंकि मैं बिल्कुल सही वक्त पर यहाँ पर आ गई। इधर हमारा हीरो कह रहा होता है हाँ तुम बिल्कुल वक्त पर आई हो और तुम्हें इसका रिवॉर्ड तो ज़रूर मिलना चाहिए। वैसे तुम्हारा ये लुक बहुत ज़्यादा अच्छा और मैं तुमसे इम्प्रेस हुआ। उसके बाद ऑफिसर कह रही होती है कि जो आपने मुझे मिशन दिया था, वो जो ब्लैक सोसाइटी वाला, वो ऑपरेशन अच्छे से चल रहा है और जो ब्लैक सोसाइटी का सीनियर है, वो जो ईस्ट कोस्ट में रहता है, उसे कैप्टन कहा जाता है। अब आपको आगे पता चल जाएगा ये लोग किसके बारे में बात कर रहे हैं। हीरो सोच रहा होता है, मैंने नहीं सोचा था कि मैं कैप्टन उजीरो को पहले देखूँगा, लेकिन पता नहीं ये मुझे सुना सुना नाम क्यों लग रहा है, लगता है मैं इन्हें पहले से जानता हूँ। उसके बाद ऑफिसर बताने लगती है कि जब उसने सुना था कि वॉर किंग खुद हैंडोंग शहर में आ रहे हैं, तब वो बहुत ज़्यादा खुश था और वो भी यहाँ पर आना चाहता था, तो उसने मुझे ये आउटफिट दे दिया। वो कहता है अच्छा ठीक है, ये सब बताने के लिए तुम्हारा शुक्रिया। लेकिन उसके आगे वो बताती है, वो उसे एक पेन ड्राइव जैसी कोई चीज़ देती है और कह रही होती है कि आपने जो मुझसे ढूँढने के लिए कहा था मैं उसे ढूंढ कर ले आई हूँ, लेकिन आप कोर्ट की पावर से इसे इन्वेस्टिगेशन को क्यों नहीं आगे बढ़वा रहे हैं? ओ तो ये पेन ड्राइव के अंदर होती है आंट, जो आंटी थी ना जिसे ये नफरत करता है, उसके सारे काले कारनामों, करतूतों, उसके बारे में थोड़ी बहुत छोटी मोटी फाइल्स है और ये नहीं चाहता है कि उन्हें कोर्ट की तरफ से सज़ा मिले, क्योंकि उन्होंने कुछ बहुत ही बुरे बुरे काम किए हैं और ये चाहता है कि उन्हें इसकी बहुत ही दर्दनाक सज़ा मिले, क्योंकि कोर्ट तो एक ही बार में मार देगा, लेकिन ये तड़पा तड़पा के मारना चाहता है धीरे धीरे करके। और गुस्से में कह रहा होता है जो भी मेरे फैमिली को या मेरे किसी फैमिली मेंबर्स को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेगा, जिन्होंने मेरी मदर को सुसाइड करने पे मजबूर किया, मैं उन लोगों को इतनी आसानी से नहीं छोड़ने वाला हूँ, मैं उन लोगों को तड़पा तड़पा के मारूँगा। ऑफिसर घुटनों के बल बैठ जाती है और कह रही होती है वॉर किंग, आप जो भी हमसे करने के लिए कहेंगे हम वो सब करेंगे, भले हमें इसके लिए आग में क्यों ना कूदना पड़े। और फिर थोड़ी देर बाद हमें दिखाया जाता है कि वो लोग कमरे से बाहर निकलते हैं, तो डैन उनसे पूछ रही होती है कि तुम लोग इतना लेट क्यों लगा रहे थे और क्या कर रहे थे अंदर तुम लोग इतनी देर। और तभी ऑफिसर उससे कहती है कि जो तुम अपने मन में सोच रही हो हम लोग वही कर रहे थे। <laughs> और ये कहने के बाद वो वहाँ से काफ़ी खुशी खुशी जा रही होती है और इधर डैन को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है। और इसी के साथ हमारा एपिसोड यहीं पे ख़त्म होता है। बताना क्या कर रहे थे अंदर में।